नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं वो वीडियो है डेली स्वैग का और उसका टाइटल है should Pak P M go to India or not. तो will P M Modi meet. अच्छा जी, शायद एस सी ओ की बैठक वाली बात हो रही है शायद। चलिए इस पर पाकिस्तान की जनता क्या कहती है भाई। ये तो वैसे तो पाकिस्तान की सरकार पाकिस्तान की जनता की सुनती नहीं है, लेकिन देखते हैं कि पाकिस्तान की जनता क्या कह रही है।
मेरा क्वेश्चन ये कि शहबाज शरीफ साहब एस सी ओ का समिट अटेंड करने के लिए जिसे इंडिया होस्ट कर रहा है वो इंडिया जा रहे हैं, क्या समझते हैं कि इंडिया जाने से हमारे रिलेशन बेटर हो जाएंगे इंडिया के साथ या फिर पहले की तरह ही रहेंगे जो कि हम दिलों में नफ़रतें लेकर घूम रहे हैं, क्या इससे ख़त्म हो जाएंगी नफ़रतें?
नहीं, I think better उनको जाना चाहिए क्योंकि हमारे रिसेंटली फॉरेन मिनिस्टर बिलावल भी गए हैं उनके अटेंड करने के लिए जी सेवन कॉन्फ्रेंस।
बिल्कुल।
जी, तो इसलिए I think positive ऐसे ट्रेड ओपन होनी चाहिए। मे बी पॉजिटिव पाकिस्तान एक स्टेप लेगा तो मे बी इंडिया भी एक स्टेप ले फॉरवर्ड। जिस
इस टाइम पॉजिटिव स्टेप की ज़रूरत किसको है, इंडिया को या पाकिस्तान को है ज़्यादा अशद ज़रूरत?
I think दोनों कंट्रीज़ को, क्योंकि पाकिस्तान को ज़्यादा है because Pakistan को ट्रेड करनी चाहिए इंडिया से ना, उनको बहाल करनी चाहिए अपनी ट्रेड, इस वजह।
दोनों कंट्रीज को है। यहाँ पर हम अपनी ज़िद को लेकर बैठे हुए हैं कि भाई नहीं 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 आपने करना नहीं है, तो इसका साइड इफेक्ट, इस इसका नुकसान किसको है? अगर आप देखेंगे तो दुनिया इंडिया में इन्वेस्टमेंट करने में इंटरेस्टेड है और दुनिया बताती है कि भाई इंडिया हमारा भाई है, इंडिया हमारा भाई है, और हम अपने अपने ही ओरिजिन से दूर भाग रहे हैं। क्या समझते हैं आपके इंडिया के साथ रिलेशन अगर बेटर हो जाते हैं आज तो पाकिस्तान के लिए कितने बेनिफिट्स हो सकते हैं? बिजनेस के स्टूडेंट हैं तो इस रिलेटेड थोड़ा बताइएगा।
I think हमारा एक ही इशू है उनसे कश्मीर का, अगर तो वो रिजॉल्व हो जाता है तो जिस पे इंडिया का स्टैंड है, पाकिस्तान का भी एक स्टैंड है कश्मीर, लेकिन अच्छा होगा कि ट्रेड बहाल हो जाएगी तो पाकिस्तान का ज़्यादा फ़ायदा होगा। जैसे
क्या समझते हैं आपके, अगर हम बात करें कश्मीर के रिलेटेड तो क्या कश्मीर को हम इस सिचुएशन के अंदर जो पाकिस्तान के मौजूदा सिनेरियो चल रहे हैं, हम कश्मीरियों को ये कहते हैं कि भाई अब सब कुछ छोड़कर हमारे पास आओ, क्या वो इंडिया की ऐशो इशरत छोड़कर हमारे पास आएंगे?
नहीं, I think वो इंडिपेंडेंट कश्मीर चाहते हैं, वो ना पाकिस्तान में चाहते हैं ना इंडिया में चाहते हैं।
आप एक सर्वे कीजिएगा, आप स्टूडेंट हैं, आपके पास मोबाइल होगा, नेट होगा, आप कोशिश कीजिएगा कांटेक्ट करने के बारे में जो कि इंडिया के जम्मू कश्मीर है वहाँ पर पब्लिक के साथ थोड़ा इंटरेक्ट करने की कोशिश कीजिएगा। मेरे बताने की ज़रूरत नहीं है, जब आप उनसे बातचीत करेंगे आपको पता चल जाएगा कि वो क्या चाहते हैं। दूसरे नंबर पर बात यह है, पचहत्तर साल हो गए हमें आज़ाद हुए, पचहत्तर सालों से हम कश्मीर के मसले को लेकर यू एन में जा रहे हैं, कभी किधर जा रहे हैं। अगर सोल्व होना होता तो ये काफ़ी टाइम पहले हुआ नहीं होता। हमसे बड़े बड़े लोग गुजरे हैं, कायदे आज़म जैसी हस्तियाँ गुजरी हैं जिन्होंने हमें पाकिस्तान बना कर दिया, गांधी जैसे लोग गुजरे हैं जिन्होंने इंडिया भारत बनाया, जिसका रकबा ही आप हिसाब लगाएंगे तो हिसाब भी नहीं लगा पाएंगे, वो सॉल्व नहीं कर सके तो क्या हम आने वाले नस्लें ये जो उनसे अभी हमारे
वैसे आपको गांधी जी का भी शुक्रिया अदा करना चाहिए क्योंकि उनकी वजह से ही पाकिस्तान हो पाया। अगर गांधी जी चाह देते ना कि पाकिस्तान नहीं बनना है तो कोई जिन्ना, कोई लियाकत अली खान और कोई मुस्लिम लीग वो पाकिस्तान बना नहीं पाते। तो इसके लिए आप लोगों को शुक्रगुजार होना चाहिए महात्मा गांधी का।
जो सिनेरियो चल रहे हैं, शहबाज शरीफ इमरान खान सोल्व कर पाएंगे?
I think India था वो जो कश्मीर का इशू लेके गया था यू एन में ना, रेजोल्यूशंस जो यू एन के रेजोल्यूशंस है उस पर इंडिया अमल नहीं कर रहा, इसमें पाकिस्तान का कसूर नहीं है।
आपको पता है रेजोल्यूशंस कौन कौन से हैं?
हाँ, कि इंडिपेंडेंट कश्मीरीज को उनके राइट्स दिए जाएं, जिस तरह हमारे पास आप राइट्स इंटरव्यू ले रहे हो, उनके पास ये नहीं है, वो कर्फ्यू सिचुएशन में है।
कहाँ कर्फ्यू सिचुएशन है? मेरी अभी बातचीत होती है, मैंने एक बंदे से, मैं इसीलिए तो मैंने ये सेशन शुरू किया था, my first visit of India. आप ज़रा विजिट कीजिएगा मेरे चैनल के ऊपर, आप ज़रा राउंड लगाइएगा, आपको पता चलेगा। मैं जम्मू एंड कश्मीर के अंदर पब्लिक के साथ बात करके, आप जैसे नॉर्मल एक स्टूडेंट या लड़का या डॉक्टर था जिसने मुझे पूरा जम्मू एंड कश्मीर विजिट करवाया, वीडियो के अंदर कवर किया हुआ मैंने, आप ज़रा उसको भी विजिट कीजिएगा, जो कि कर्फ्यू कहा जाता है और जो कर्फ्यू हमें बताया जाता है कि इतना जुल्म और ज़्यादती है, भाई वहाँ पर बहुत आज़ादी है, वहाँ पर लोग कुर्बानी कर रहे हैं, ईद फेस्टिवल मना रहे हैं। ले क्या समझते हो?
बेसिकली ये वो चीज़ है जो हमें मीडिया दिखाता है ना, अब जो मीडिया दिखाएगा हमें तो वही पता होगा, हमें इंटरनल उनके तो नहीं ना पता वो कैसे रह रहे हैं।
बिल्कुल सही। पॉजिटिव मैं समझता हूँ कि पॉजिटिविटी से आप दुनिया को चेंज कर सकते हैं, अगर नेगेटिविटी आप अपने आप को तबाह कर रहे हैं। अगर पाकिस्तान आज डेवलप नहीं है, आप देखते
यार मुजम्मिल भाई उनसे पूछते तो सही रेजोल्यूशन वाली बात, वो ढंग से जवाब नहीं दिया, आपने भी उनको छोड़ दिया। भाई अगर आपको नहीं पता है, ये लाल टी शर्ट वाले के लिए कह रहा हूं, लाल टी शर्ट वाले भाई आपको नहीं पता है तो यू एन की रेजोल्यूशन जाकर पढ़िए। यू एन की रेजोल्यूशन कहती है कि पाकिस्तानी फौज को जितने भी नॉन कश्मीरी हैं पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर से पूरे के पूरे लोगों को हटाना होगा। पहली शर्त है। दूसरी शर्त है उसकी, ये मैं अपने मनगढ़ंत बातें नहीं कर रहा हूं, ये उसमें लिखी हुई हैं। दूसरी शर्त कहती है कि इंडिया की फौज कम की जाएगी। जब पहली शर्त पूरी हो जाएगी तो दूसरी शर्त यह है कि तब इंडिया अपनी फौज कम करेगा, और उसके बाद जब ये दोनों शर्तें मान ली जाएंगी तब जाकर वहां पर रेफरेंडम होगा। तीसरी शर्त है। तो हटाओ ना अपनी फौज भाई, जो पहली यू एन के रेजोल्यूशन की शर्त है वही आप नहीं मानते, और आप कहते हो कि इंडिया नहीं मानता है। दरवाजे आपने बंद किए हैं, दीवार आपने खड़ी की है, बाधा आपने पैदा की है, और आप कहते हो कि हम नहीं मानते। अरे स्टूडेंट हो यार, जाकर थोड़ा पढ़ो लिखो, ढंग का ज्ञान लो, चूरन मत खाओ।
हैं कि पाकिस्तान की तरफ अगर आप इंडिया की बात करेंगे तो इंडिया का महाराष्ट्र सिर्फ एक ऐसा स्टेट है जिसकी पूरे महाराष्ट्र की जी डी पी पाकिस्तान की जी डी पी से ज़्यादा है। क्या समझते हैं उन्होंने डेवलप कर लिया, हम क्यों नहीं कर पा रहे हैं? ये सवाल है निशान है।
वो इस टाइम उनकी रेस इकोनॉमिक है और हम लोग ना दूसरी पावर्स में फंसे हैं, दूसरी चीज़ों में। बेसिकली वो इकोनॉमिकल पावर बन रहे हैं इंडिया ना, वो जी सेवन का पार्ट है इस वजह से।
बिल्कुल सही भाई, जी सेवन का पार्ट।
जी लीग ही और है, वो किसी और लीग में जा रहे हैं, हमारे से काफ़ी आगे।
आप अगर आप स्टूडेंट हैं, अगर आपको कहा जाए कि स्टडी के बारे में, एजुकेशन के कंपैरिजन करें, आप लिटरेसी रेट पाकिस्तान का देखें और यहाँ पर इंडिया का उठा लें।
हमारी तो इतनी क्या कहते हैं वो इतनी एक्सपोर्ट्स नहीं जिनकी सिर्फ उनकी I T के एक्सपोर्ट्स हैं।
कहीं ना कहीं एक ओरिजिन से हैं, एक ही रीजन है हमारा, हमें कनेक्ट करने की ज़रूरत है। हम अगर पीछे हैं उनसे, हमें तो बराबरी करनी चाहिए, पहले थे बराबर भी। अगर हम हम आज हम पीछे रह गए हैं तो ये इस चीज़ को एक्सेप्ट करना चाहिए या फिर डट जाना चाहिए, नहीं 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 भाई हम तो बहुत आगे, हम शेर हैं शेर हैं शेर हैं करना चाहिए। क्या करना चाहिए?
मुजम्मिल भाई, जरा ये डेटा जरूर बताइए कि आप कब इंडिया के बराबर में थे। आप हिस्टोरिकल डेटा चेक करिए कि पाकिस्तान की जी डी पी क्या कभी इंडिया की जी डी पी के बराबर रही है। ऐसे ही हवा में बातें मत बोला कीजिए ना आप लोग। हिस्टोरिकल डेटा बताता है कि पाकिस्तान की जी डी पी कभी भी इंडिया की जी डी पी के बराबर नहीं रही है और ये नामुमकिन है। फिर आप कैसे कहते हैं कि भाई कभी हम बराबर थे? नहीं थे बराबर भाई, नहीं थे बराबर, ना है और ना होंगे। यकीन दिलाता हूं मैं आपको इस बात का।
सच को एक्सेप्ट करना चाहिए या सच से आंखें चुरा लेनी चाहिए?
I think accept करना चाहिए। अब तो सबको सब पता चल चुका है कि इंडिया वो इकोनॉमिक पावर है बेसिकली, तो वो चाइना से भी ट्रेड कर रहे हैं, हालांकि उनका उनके साथ सिक्सटी टू की वॉर है, वो डिफ्यूजन चल रहा है उनके साथ।
कितनी बड़ी बात कर दी आपने।
हाँ,
गाइस देखिए कितनी बड़ी बात कर दी। इन्होंने कहा कि एग्जाम्पल लें, चाइना और इंडिया के दरमियान भी वॉर चल रही है, जंग चल रही है, फिर भी ट्रेड कर रहे हैं। हमारे यहाँ पर कुछ भी हो जाए, हालात हमारे जब ख़राब होते हैं तो हम टमाटर तो फ़ौरन से मंगवा लेते हैं इमरजेंसी ट्रेड करवा के, लेकिन जब हालात सही हो जाते हैं तो ट्रेड ही बंद करवा देते हैं। क्या समझते हैं पॉलिटिकल स्टंट है या फिर अवाम नहीं चाहती आपस में मोहब्बत करना? क्या क्या सिनेरियो? थोड़ा इधर आके सामने देखिए।
थिंक उनके लोग भी वॉर नहीं चाहते, हम लोग भी वॉर नहीं चाहते, तो बेसिकली ट्रेड ओपन करें, मे बी पॉजिटिव पाकिस्तान पहला स्टेप ले तो बेटर हो स्कूल बट।
ज़बरदस्त हो गया। Thank you bro, thank you so much, nice to talk with you. कैसे हैं आप?
ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह।
नाम आपका?
वसीम।
क्या करते हैं आप?
मैं सिलाई।
सिलाई का काम करते हैं। सर अभी हमारे शहबाज शरीफ साहब की तरफ से एक बयान जारी हुआ, इंडिया के अंदर एक मीटिंग समिट होने जा रही है, तो हमारे शहबाज शरीफ साहब अभी इंडिया जा रहे हैं, क्या समझते हैं उन्हें जाना चाहिए या नहीं?
जाना चाहिए बिल्कुल। जो मामलात हैं, सबसे पहले तो हमारे जो मुसलमान कश्मीरी भाई हैं उनका मौक़िफ़ पेश करें।
सही, हम्म,
जो उनके ऊपर जुल्म हो रहा है, ज़्यादती हो रही है, उसके ऊपर जाके बात करें कि भाई मियाँ उनकी जान छोड़ो।
सही,
पचहत्तर साल हो गए हैं, कोई भी नहीं बोल रहा उन पर।
सही।
तक तमाम मुसलमान इकट्ठे नहीं होंगे तब तक नहीं हो सकता।
मतलब शहबाज शरीफ साहब अभी अमन का पैगाम लेकर जा रहे हैं पड़ोसी मुल्क, तो अमन अमन हो सकता है या नहीं?
भाई किस अमन कहते किसे हैं? पहले चीज़ तो ये है, अमन तब होता है कि जब दुश्मन को भी पता होगा यार ये इंसान है, हमने इंसान की कदर करनी है।
हम्म
उनको तो ये ही नहीं पता, वो तो एक बछड़े के पीछे मुसलमान को मार देते हैं।
हम्म मतलब कि अमन हो ही नहीं सकता।
हो ही नहीं सकता। ये अल्लाह है कि
सर वहां पर हमसे ज्यादा मुसलमान रह रहे हैं इंडिया में, भारत में।
हमें पता है भाई, हमसे ज़्यादा अरब के हिसाब से मुसलमान है वहाँ पे।
जी
मेन चीज़ ये है कि उनके जो गवर्नमेंट है, जैसे हमारे यहाँ पे है जि, जिसकी लाठी उसकी भैंस, वहाँ पे भी ऐसी ही है।
सही,
ये नहीं सही हो सकता।
बिल्कुल सही नहीं हो सकता। आपको क्या लगता है खान साहब, आप बताए दें, शहबाज शरीफ साहब जा रहे हैं इंडिया सुलह करने के लिए, वो कहते हैं कि इंडिया के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर करने के लिए हमारे मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, हमारे बड़े हैं, क्या कहना चाहते हैं, जाना चाहिए उन्हें इंडिया या नहीं?
उसको अगर वो इंडिया चला जाएगा, उसकी वहाँ पर अपनी फैक्ट्री हैं, उसके वहाँ पर अपना पैसा पड़ा हुआ है शहबाज शरीफ का, वो वहाँ पर अपना पैसे निकालने की कोशिश पे है।
अच्छा,
हाँ जी, शहबाज अपने पैसे के उधर जा रहा है, उधर फैक्ट्रियाँ लगे हुए हैं, सब उनके पास उधर पैसे नहीं जा, जा रहा है। अब जरदारी गया दुबई गया था, नवाज शरीफ दुबई आ गया, उधर डील हो गया भाई, उधर पैसा पैसा किसी के वहाँ से पैसे निकलवा लो, वहाँ से राबता शुरू करो। हाँ सब तो वैसे सेट भी हो गया, उनको फारग कर दिया, अभी बीच में सारा मुल्क आए जाएंगे।
क्या लगता है आपको कि हमारे पड़ोसी के साथ हमारे रिलेशन,
अरे जाहिल आजम, आपके पास तो फिर पता भी होगा ना कि फैक्ट्री कौन सी है, नाम पता होगा, कहां पर है, इंडिया के कौन से स्टेट में है, कौन से बैंक में उसका अकाउंट है, ये सब भी तो बता दीजिए। मैं कहता हूं कि आप इंडिया के एजेंट हैं, मैं आपको पैसे भेजता हूं और आप वो लेते हैं पैसे, दुबई के रास्ते भेजता हूं मैं आपको पैसे, आप मान लेंगे मेरी बात? आप कहेंगे ना कि भैया सबूत दिखाइए इसके, तो आप लोग सबूत क्यों नहीं दिखाते कि इंडिया में शरीफ खानदान की फैक्ट्रीज हैं, उनके पैसे लगे हुए हैं? दिखा तो दो भाई, बता तो दो कहीं। पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को पता है भाई कि शरीफ खानदान के जो फैक्ट्रीज हैं वो इंडिया में चल रही हैं। अजब बेगैरत लोग हो यार तुम लोग, गैरत जरा से बची है तो सबूत लेकर दिखाओ, बताओ कि कहाँ है भाई, हम भी तो जाकर देखेंगे यार नवाज शरीफ की ये फैक्ट्री है, हम भी जाकर ढूंढने लाएंगे यार। <laughs> जैसे तुम रा के एजेंट हो हमारे, वैसे ही नवाज शरीफ की फैक्ट्रीज भी है वहां पर इंडिया में।
हमारे जो रिश्ते हैं, ये दुश्मनी भूलकर एक हो जाना चाहिए या नहीं?
एक हो जाना चाहिए। वैसे उधर भी काफ़ी मुसलमान कंट्री है, अब उधर मुसलमान के साथ बहुत ज़्यादा हो रहा है मुसलमानों के साथ। अब मैं शहबाज शरीफ चला जाए वहाँ पर कोई अमन का पैगाम आ जाए, क्योंकि अब राबता माशरे कारोबारी अभी ट्रेन चलना चाहिए, सब कुछ चलना चाहिए। अब अगर वहाँ से कारोबार आ जाए तो पाकिस्तान में थोड़ा रिलीफ मिल जाएगा।
सर, आपने कहा कि बहुत ज़्यादा जुल्म हो रहा है इंडिया में, तो इंडिया तो हमें समझ में भी आता है कि वो नॉन मुस्लिम मुल्क है, एक अगर कहें तो सेकुलर कंट्री जिसे कहते हैं वो है। पाकिस्तान के अंदर मौजूदा सिनेरियो के अंदर गरीब को रोटी नहीं मिल रही खाने के लिए। अगर आप देखेंगे पुलिस और अवाम के दरमियान जंग चल रही है, अवाम और फौज के दरमियान भी जंग चल रही है, इसको आप कैसे देखते हैं? इसके बारे में आप बात कर सकते हैं?
ये नहीं कर सकते इसके इतना मेरा मेरे पास इतना टैलेंट नहीं है ना बातों
ये नहीं, क्यों नहीं कर सकते फिर?
फौज हमारी है, फौज ऐसी नहीं है,
करने का ना।
जी
फौज बहुत अच्छी है, हमारे काबिल एहतराम है, पुलिस वाले भी हमारे भाई हैं, ऐसी बात
जी जी बिल्कुल, मेरी मेरा मुल्क है, मेरी फौज बहुत अच्छी है। अब मैं यहाँ पर बात ये करना चाह रहा हूँ, जब हमारे दरमियान की बात आती है, जब मुसलमान मुसलमान को मार रहा है, लड़ रहे हैं, तो हम इस बारे में बात क्यों नहीं करते?
नहीं। देखें, ये चीज़ें जो है ना आइन पे आती हैं।
सही
किसी पुलिस वाले से पूछ लो भाई कानून क्या है, वो कहता भाई ਅਸੀਂ खुद कानून आ।
तो मेन चीज़ ये है कि मान लेते हैं हम कुछ गलत हैं लोग, इंशाल्लाह हो जाएगा बेहतर।
सर आपको पता है इंडिया की इकोनॉमी कहाँ चली गई है? वो तरक्की याफ्ता मुल्क में चले गए।
भाई देखें, उन्होंने अपनी आवाम को फैसिलिटी दी है, गुर्बत हमसे ज़्यादा है।
सर फैसिलिटीज़ की बात, अगर गुर्बत हो हमसे ज़्यादा तो वो फैसिलिटीज़ कैसे दे सकते हैं?
भाई देखें, उन्होंने अपनी आवाम को रोटी कपड़ा तो दिया है ना।
अभी मैं आपको छोटी सी मिसाल दूंगा, शहबाज शरीफ ने इंडिया जाने का फैसला क्यों लिया पता?
पता नहीं, अब वो ही बता सकता है उसने क्यों लिया।
अब मैं बताता हूँ ना आपको, मैं बताता हूँ ये बात। सर उनकी इकोनॉमी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, उन्होंने अपने आप को मनवा लिया, दुनिया की पांचवी बड़ी इकोनॉमी बन गई है वो, दुनिया की पांचवी बड़ी मईशत है इंडिया। तो अभी शहबाज शरीफ जाएंगे तो कोई ना कोई पैगाम लेके आएंगे ना सर। अगर बाहमी ताल्लुकात, अगर हम यहाँ से अच्छे पैगाम उनको देंगे तो हमारे ताल्लुकात अच्छे हो जाएंगे, जिससे हमारा मुल्क तरक्की की तरफ चला जाएगा अगर हम उनसे लेन देन करेंगे तो।
मैंने ना एक प्रोग्राम देखा था उनके बिजनेस का इकॉनमी का, वो भी यही कह रहे थे कि जी अगर पाकिस्तान और भारत एक हो जाएं तो वो बी एम डब्ल्यू है, ये ऑडी है।
जी
तो ये तब तक नहीं हो सकता जब तक वहाँ के जो है ना, ये ख़ास तौर पे ये जो मोदी की पार्टी है ये ना हो, कोई और पार्टी हो जाए।
सर, मोदी ने कितनी दफ़ा कोशिश की है पाकिस्तान और इंडिया को जोड़ने के लिए। आप भूल गए शहबाज शरीफ जब नवाज शरीफ की शादी हो रही थी, नवाज शरीफ के बेटे की, तो डायरेक्ट पाकिस्तान आए थे और उनके आने के बाद फिर क्या हुआ उधर?
भाई ये बड़ों के मसले हैं, मेन चीज़ ये है।
सर मेन मसला मैं आपको जो समझाना चाह रहा हूँ, मैं आप जो जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ वो मेन मसला ये है कि हमें हमारे दिमाग के अंदर जो नफ़रतें हैं इनको ख़त्म करके मोहब्बत देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए?
ये मैं आपकी बात मान रहा हूँ यार, मुसलमान देता ही पैगाम अमन का है, लेकिन उधर से
सर फिर हम क्यों नहीं दे रहे, आप क्यों नहीं दे रहे अमन का पैगाम?
ओ भाई हमें उन पर भरोसा ही नहीं है, मेन चीज़ तो ये है।
सर किस
अमन का पैगाम दिख रहा है ना, फ्रांस में क्या हो रहा है देख रहा है ना, फ्रांस जल रहा है, अमन का पैगाम है ये। और ये सारे मुसलमानों के लिए नहीं कह रहा हूं मैं, ये उन चंद मुसलमानों के लिए कह रहा हूं जो इन सबको सपोर्ट करते हुए चुपचाप बैठे हैं, कुछ बोलते नहीं और अपने आप को अमन पसंद कहते हैं। किसी देश को आप जला रहे हो और आप उसका अगर सपोर्ट करते हो, कुछ बोलते नहीं, चुप बैठे हो, ये अमन पसंद का मामला नहीं है। हम जर्मनी में देख रहे हैं, हम ब्रिटेन में देख रहे हैं, यूरोप के कई देशों में हम देख रहे हैं अमन पसंदगी। दुनिया में हम देख रहे हैं कि हजारों इस्लाम के नाम पर बनाए गए आतंकवादी संगठन हैं, हम देख रहे हैं, लेकिन नहीं, इस पर कोई बात नहीं करेगा। नहीं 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 नहीं, उसका उनका मजहब से कोई मतलब नहीं है। गजब हाल है यार। अगर मजहब से मतलब नहीं है तो वो फिर आपके मजहब के नाम का इस्तेमाल क्यों कर रहे हैं? फिर आप उनके खिलाफ खड़े होइए, आप उनको जूतों से मारिए, आप उन उनके खिलाफ प्रोटेस्ट निकालिए। नहीं नहीं, ऐसे कैसे, ऐसा तो नहीं होगा।
ये कहते हैं ना वो खतरियाँ को बचो, ये खतरी हैं जितने भी हैं, इनसे जितना मर्जी कर लो, इन्होंने हमें डसने से बाज नहीं आना।
बात पे भरोसा नहीं? सर वहाँ पर अभी मैं आपको बता रहा हूँ तकरीबन पैंतीस करोड़ के करीब मुसलमान रहते हैं।
सर मानते हैं, लेकिन मेन चीज़ है अथॉरिटी किसकी है? हिंदू की।
अब फॉर एग्जांपल के मैं आपको मिसाल देता हूँ, आपने कहा कि एक बछड़े काटने पर वहाँ पर लाशें बिछा देते हैं। यहाँ पर आपके सामने कोई हिंदू हिंद, हमारे नज़दीक सुअर का गोश्त जिसका नाम ही नहीं लेना चाहिए, अगर कोई उसकी कुर्बानी करे तो आप उसे क्या कहेंगे? करने देंगे?
इधर हो भी नहीं सकता।
नहीं, मैं वही बात कर रहा हूँ, यहाँ यहाँ पर नहीं देखा ना, उन्होंने भी नहीं देखा।
पहली चीज़ तो ये है, हमने आज तक देखा ही नहीं
गायें वो अपने अफजल मानते हैं, गाय के अलावा आज कुछ भी कुछ भी कुर्बान कर सकते हैं। वो उस चीज़ को कहते हैं कि भाई आप करो, आपका मजहबी फेल है, गाय को वो अहमियत देते हैं। मैं आपसे सवाल ये पूछ रहा हूँ कि अगर हमारे सामने यहाँ पर कोई सुअर का गोश्त सुअर को काटे तो हम क्या क्या करेंगे उसके साथ?
भाई, सुअर का तो यहाँ पे तसव्वुर ही नहीं है। पहली चीज़ ये है, हम लोग क्या करते हैं गांव में जाके देखें, हम भी जाते हैं बॉर्डरों पे, ये हमारे इधर कज़न है, शिकार होता है बस।
नहीं, मैं मेरा सवाल के जवाब नहीं दे रहे, शिकार की बात है।
इसके अलावा आप जो कह रहे हैं देखें,
मैं यहाँ पर आप जो सुअर का अगर आपके सामने काटे तो आप क्या कहेंगे उसका? उसका क्या करेंगे? उसको यही करेंगे ना मारने की। उसको पहले तो समझाएंगे प्यार से कि भाई ये ना करो, हमारे लिए ये नापाक चीज़ है, ये आपके लिए जान के लिए भी खतरा है। उसे समझाओगे ना? नहीं समझेगा तो आप उसे,
ज़ाहिर मैं मानता हूँ, मैं ये चीज़ मान रहा हूँ, लेकिन मेन चीज़ ये है कि उन्होंने अपने जो पब्लिक है ना उनके खोपड़ी में चीज़ बैठा दी है कि भाई ये ही है आपका दुश्मन।
मतलब आप समझना ही नहीं चाह रहे। मैं आपको समझाना क्या चाह रहा हूँ, मैं चाह रहा हूँ सर नफरतें भूल जाएं, यहाँ से कोई प्यार का मैसेज दे दें। हमारे वज़ीर आज़म भी वहाँ पर जा रहे हैं ताकि आपके मैसेज से भी आपके मैसेज से भी वहाँ।
चलो जी, हम तो।
जैसे आपकी खोपड़ी में ये बात बिठा दी गई है कि हिंदू दुश्मन है, खतरी, खतरी यानी कि बनिया ना, बनिया कह रहे हैं ना बेसिकली। डसने वाले आप लोग हो, डसते आप हो। पाकिस्तान ने चार बार अटैक किया, इंडिया ने कभी अटैक नहीं किया पाकिस्तान पर, तो डसा किसने?
और हमारी सुई अटकी हुई है कश्मीर पे। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, उसके ऊपर हमने तीन जंगें लड़ी हैं। तीनों जंगें पाकिस्तान ने शुरू की थी और इसमें तो कोई शक ही नहीं। सन सैंतालीस की, सन पैंसठ की, सन निन्यानवे की, कोई इससे इख्तलाफ भी नहीं कर सकता कि हमने ये दानिशतन शुरू की थी।
तो जंग हमने शुरू की थी सिक्सटी फाइव।
अच्छा, आपसे आपसे ये बातें क्यों मतलब छुपाई रखी छुपाई रखी गई या क्यों आपको इसमें शामिल नहीं किया गया? आप तो बहुत बड़े बहुत बड़े पोस्ट पे थे।
मैंने जी पाँच छः दफ़ा बोला हूँ, हमने हर जंग हमने शुरू की,
सेवेंटी वन की वो क्या उसकी क्या अवामिल थे वो भी ज़रा बता दें।
हमने पहल की और करगिल में हमने शुरू की।
कारगिल में भी हम जिम्मेदार ठहरे।
हाँ बिल्कुल, ये मुशर्रफ साहब ने।
क्यों ऐसा हम क्यों करते हैं? ऐसा करके हमें क्या मिलता है? बाद में तो हम पशेमान होते हैं, बाद, बाद में निदामत हमें ही होती है कौम को।
लोग रिएक्ट नहीं करते, लोग सुनना नहीं पसंद करते। जो अखबार लिखेगा ये, क्योंकि मुझे तो वैसे भी गालियाँ देंगे, अखबार को भी कहेंगे ये देखो जी हिंदुस्तान की कर रहे हैं।
जी,
मैं हिंदुस्तान की हिमायत नहीं कर रहा, हकीकत बता बयान कर रहा हूँ।
हकीकत बोल रहे हैं खाली, बिल्कुल जी। ये जो कहा जाता है कि अगर हम एटम बम हम धमाका ना करते हैं तो इंडिया जो है वो जारहियत करता और इंडिया आ जाता, ये सब फजूल।
मैंने अर्ज़ किया मैंने अर्ज़ किया ना, ये बिल्कुल गलत है।
हम्म,
साठ पैंसठ बरस में उनने कोई हमला नहीं किया हम पे, हमने किया है पहल।
हम्म।
पाकिस्तान के आतंकी आके मुंबई में अटैक करते हैं, क्या कभी इंडिया के आतंकी जाकर उन्होंने पाकिस्तान पर अटैक किया है? अब आप कहोगे ये हुआ वो हुआ, सबूत दो ना यार, साबित करो ना यार, खुद कराते हो और हमारे ऊपर दोष देते हो।
और मुंबई अटैक तो आप लोगों ने मानना पड़ा ना आपको, हमने इतने सबूत आपके मुंह पर फेंक के मारे, आपको मानना पड़ा कि जी गलती हो गई, यस मुंबई में जो कांड हुआ वो पाकिस्तान की वजह से हुआ, पाकिस्तानी बंदों ने किया। तब क्या बोलेंगे नहीं? तो अपनी खोपड़िया भी तो ठीक करिए कि सिर्फ ये कहेंगे कि मेरी खोपड़ी में जो भरा है वही सही है, तुम्हारी खोपड़ी में जो भरा है वो गलत है। और सवाल का जवाब नहीं दिया आपने कि कोई सुअर आपके सामने काटेगा तो आप क्या करेंगे।
आपके उनके दिलों में शायद हमारे लिए मोहब्बत, उनके दिलों में मोहब्बत पैदा हुई। सर नफ़रतें हमने सैंतालीस और उन्नीस सौ सैंतालीस से हम नफ़रतें करते आ रहे हैं, पचहत्तर साल हो गए जी।
भाई। पचहत्तर सालों से यही हो रहा है, मैं मानता हूँ। हमने भी बत्तीस तीस साल मेरी एज हो चुकी है, हमने सब कुछ देखा, लेकिन मेन चीज़ ये है कि भाई अब पब्लिक जो है उनकी पब्लिक भी चाहती है कि चलो यार जो बॉर्डर खुल जाएं, हम एक दूसरे से मिलते रहें, लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो हमें कुछ अच्छा करेंगे।
सर हमने खुद अपने आप को अच्छा करना, उन्होंने नहीं करना।
भाई कर लेंगे, मान लेंगे क्योंकि चलो वो हमारे
कब करेंगे सर? वो दुनिया की पांचवी बड़ी मईशत बन गई, हम यहाँ पर इसी जंग में लगे हुए हैं कि कल नवाज शरीफ आएगा, आज इमरान खान आएगा, हम तरक्की की तरफ जाएंगे।
नहीं, वो तो फिर एक देखे ना, एक जा रहा है एक आ रहा है, जब वोट कास्टिंग होंगे किसी ना किसी ने तो पार्टी ने जीतना ही है ना।
चलें, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, thank you so much. Khan साहब, आपने एस सी ओ के समिट होने जा रही है इंडिया, जिसको होस्ट कर रहा है, इंडिया जा रहे हैं शहबाज शरीफ साहब, क्या लगता है कि आपको उनके जाने से हमारे जो रिलेशन है बेटर हो जाएंगे?
अ, जो मौजूदा हालात में है, जो लास्ट टाइम एक मोदी साहब की एक जो है ना, उनके जो प्राइम मिनिस्टर इंडिया, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी। उन्होंने ये बोला था मुझे कोई मसला नहीं है, पाकिस्तान बेशक अ, मतलब पाकिस्तान के आगे इतने क्राइसिस चल रहे हैं, तो मैं पाकिस्तान की कोई बात नहीं करना चाहता, तो मैं अपने मुल्क की वजह से पाकिस्तान जो अपना मुल्क उनको म- मसला नहीं देना चाह रहा। अगर मुझे अगर अ, मतलब मैं अगर बात करूं पाकिस्तान की, मकसद कहने का उन्होंने मैं बात नहीं करूंगा अ, च- अपने आप को, मैं पाकिस्तानी, में कोई ऐसी गलत बात नहीं कर, मेरे मुंह में गलत बात आने लगी थी। उन्होंने मतलब एक तौहीन की थी पाकिस्तान की कि मैं पाकिस्तान की वो बात नहीं करना चाह रहा, क्योंकि पाकिस्तान के जो हालात जो चले, पाकिस्तान खुद ही तबाह हो जाएगा।
उन्होंने ये कहा था कि पाकिस्तान के जो क्राइसिस, पाकिस्तान इंडिया पाकिस्तान करके हमने अपनी इकोनॉमी की तरफ ध्यान नहीं दिया, जिसकी वजह से बड़े नुकसानात हुए। अभी हम सिर्फ अपने आप पर ध्यान देंगे, पाकिस्तान अपनी मौत खुद मरेगा।
हाँ, यही तो वही तबाह होने वाला मो- वही एक ही चीज़ होगी ना। आपने तो दूसरी तफसील में बता दी, मुझे थोड़ा बहुत पता है। मैं अच्छा, मकसद कहने का अगर आप अगर शहबाज शरीफ जाते भी हैं ना वहाँ पे अ, मतलब वो तो- तो इंडिया, तो कोई फ़ायदा नहीं होना, क्योंकि अब कोई फ़ायदा नहीं हो।
क्यों?
मुझे बताएं कैसे फ़ायदा होगा, क्या लेने जाएंगे आगे? तो आपको जो प्राइम मिनिस्टर उनके मोदी है वो तो आपको पसंद ही नहीं करते। ये इनको जो है शहबाज शरीफ को अगर वो पसंद करते हैं, जो पाकिस्तान की ट्रेडिंग जब आए हैं तभी ट्रेडिंग स्टार्ट हो जाती है इंडिया के साथ। हाँ, अगर ये है कि अगर उनके साथ अच्छे ताल्लुकात होते हैं तो पाकिस्तान को एक बहुत फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि पाक।
अरे भैया जानकारी नहीं है तो जानकारी जमा करो ना, जाहिलों की तरह क्यों बात कर रहे हो?
ट्रेडिंग इंडिया ने बंद की थी। जाके पूछो ना अपने हैंडसम पी एम से, एक्स पी एम से, इमरान खान से, कि ट्रेड उसने क्यों बंद की। तो ट्रेड बंद भी करो आप, और ऊपर से इल्जाम लगा हुआ भारत के ऊपर कि जी वो तो बनते ही शुरू हो जानी चाहिए थी। अबे गधे, जब ट्रेड तूने बंद की, तूने ही अपना रास्ता बंद किया ना। अब रिरिया फिर नाक रगड़, वैसे ट्रेड खुलेगी नहीं। तो ये जो अपने हिसाब वाली जानकारी आप लोग दे देते हैं ना आके, इसको जरा ठीक करिए, समझे आप, क्योंकि ये चलेगा नहीं, आप एक्सपोज हो जाओगे एक मिनट में, जैसे अभी मैंने कर दिया।
पाकिस्तान की इंडिया के साथ अगर ट्रेडिंग होती है तो पाकिस्तान भी जो है ना आने वाले वक्तों में उनके साथ स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, मतलब उनके बराबर ही हो जाएगा ये आने वाले वक्त में।
उनके बराबर किस तरह से होगा भाई? वो दुनिया के पांचवी बड़ी मईशत है। अगर हम तो हम, हमारी हमारी बात करेंगे, बराबरी की बात कर रहे हैं हम, हमारे दो सौ को दो सौ कंट्री, दो सौ दो मुल्कों के अंदर भी भाई हमारे पहला नंबर होगा नीचे से।
भाई वो माशरत नहीं कह रहा भाई, भाई वो नीचे से वही कह रहा है, वही नंबर हो जाएगा हमारा भी, वही डूबा हुआ है वो, उसके बराबर तो नहीं कहा, मेरे मुंह से गलती हो गई, बराबर निकला है वो, उनसे नीचे से हमारा नंबर हो जाएगा। क्यों
भाई एक चीज़ है जो कि शहबाज शरीफ साहब ने पहले भी बड़ी कोशिशें की हैं। पहले नरेंद्र मोदी साहब डायरेक्ट आए और उन्होंने कहा कि भाई आपने ये जो सा पठानकोट करवा दिया, और भी काफ़ी दफ़ा इंडिया ने ट्राई की है हमारे साथ रिलेशन बेटर करने के लिए। क्या समझते हो आपके हमने ज़्यादा ट्राई की है इंडिया से रिलेशन बेटर करने की या उन्होंने ज़्यादा की?
नहीं, वो जो नज़र आता है वो इंडिया ने इस जो है ना हमें काफ़ी जो है ना उन्होंने एक दो दफ़ा दो तीन दफ़ा हमारे फॉरेन मिनिस्टर को कहा, प्राइम मिनिस्टर को, जब इमरान खान की हुकूमत तभी भी उन्होंने ये बोला था। तो मकसद कहने का कि हम हमारी यहाँ से आकर ही नहीं मान, क्योंकि हम दोनों तकब्बुर के अंदर, अगर वो जो वो कौम है वो ऐसे तकब्बुर तकब्बुर में नहीं होती, क्योंकि वो कहती हैं जित मोदी साहब का जो एक विजन है वो कह रहे हैं कि जितनी भी एशिया कंट्रीज़ है मैं सबको साथ अपने रिलेशन अच्छे रखूँ। वो श्रीलंका हो, अभी आप तो श्रीलंका डिफ़ॉल्ट मुल्क था, श्रीलंका को निकाला, बांग्लादेश को उन्होंने सपोर्ट किया, अफगानिस्तान को उन्होंने सपोर्ट किया, इस टाइम तीन तीनों मुल्कों को उन्होंने सपोर्ट किया। अभी भी वो अब सुनने में यह है कि यू एस को आगे सपोर्ट करने जा रहे हैं, four G five G export करने जा रहे हैं, जो मुझे आज जो न्यूज़ पता चली है वो इतनी टेक्नोलॉजी में बढ़ गई है।
बिल्कुल
आगे यही है, अगर हम हम पाकिस्तान की बात करते हैं जी, हम वो मिसाइल लेके बैठे हैं जी, हम सुपर पावर हैं। भाई सुपर पावर वो बनेगी अब आने वाले वक्त में जिनको टेक्नोलॉजी में स्ट्रॉन्ग होगी, और जो दुनिया की टेक्नोलॉजी में स्ट्रॉन्ग हो, दूसरा जिसकी इकोनॉमी स्ट्रॉन्ग होगी वो दुनिया में पहले नंबर पे आएगा।
बिल्कुल सही।
पाकिस्तान के तो अभी रैंक भी नहीं, अगर अब मोदी इमरान ये जाते हैं, शहबाज शरीफ साहब जाते हैं, तो मुझे नहीं लगता कोई रिलेशन बेहतर होंगे, क्योंकि हमारे तो आपको पता है प्राइम ये जो प्राइम मिनिस्टर उनके तकब्बुर इतने ज़्यादा उनको, इसलिए वो मुश्किल है कि वहाँ।
शहबाज शरीफ साहब जाएं, दुआ करें आप। दूसरे नंबर पर क्या लगता है आपको कि इंडिया welcome करेगा शहबाज शरीफ की जिस तरह से करना चाहिए? अगर जाते हैं इंडिया तो क्या इंडिया welcome करेगा या नहीं करेगा?
यार लास्ट टाइम फॉरेन मिनिस्टर जो गए थे हमारे, जिनको हम मानते नहीं है, मिनिस्टर हैं बिलावल जो मिसेस बिलावल जो है, हम तो उसको मानते नहीं, मिनिस्टर है।
बिलावल भुट्टो।
हाँ, इंडिया का जयशंकर वो तो पावरफुल मिनिस्टर, जो उसको मैं सलूट मारता हूँ, तो वो ऐसा मिनिस्टर मैंने आज तक नहीं देखा पाकिस्तान में, और प्राइम मिनिस्टर नहीं ऐसा देखा। दो बंदे ऐसे देखा स्ट्रॉन्ग जो बंदे हैं जिन्होंने अपने मुल्क को ऊपर ले गए हैं वो इतना स्ट्रॉन्ग कर दिया। अगर आप वहाँ welcome की बात करते हैं तो मुझे लगता है कि फिफ्टी फिफ्टी लगता है कि इंडिया, अगर इंडिया तकब्बुर में तो है नहीं, मुझे लग रहा है कि उनकी जो है ना इस्तकबाल अच्छा करेंगे, मुझे जो लग रहा है मेरे अंदाज़े के साथ।
बिल्कुल सही है, होप फॉर the best. बहुत अच्छा लगा बात करके, thank you so much.
अच्छा वो काट दी जो जो मैंने गलती, मैंने एक दो गलतियाँ मैंने हुई है मेरे से।
नहीं नहीं कटी नहीं भाई साहब, नहीं कटी, आ गई गलतियां। पहली बात आपने अफगानिस्तान की बात की, ये बात बिल्कुल सही है, हम सबकी मदद कर रहे हैं, श्रीलंका की भी कर रहे हैं, अफगानिस्तान की भी कर रहे हैं। अभी अफगानिस्तान में सबसे ताज़ा लेटेस्ट ये है कि जो इंडिया ने गेहूं भेजा था, वीट, वो अफगानिस्तान पहुंच गया है और अफगानिस्तान के लोगों तक ये मैसेज पहुंच गया है कि जी इंडिया की तरफ से आया वीट बहुत अच्छा है और वो पहुंचा जा चुका है, बोरियां उतारी जा रही हैं, रखी जा रही हैं, लोगों के इस्तेमाल में आएंगी। पाकिस्तान की तरह आटे की किल्लत नहीं है अफगानिस्तान में। दिक्कत हुई थी लेकिन अब जो है इंडिया कई बार भेज चुका है वीट और ये एक और खेप जो है वीट पहुंच चुकी है और इस बार शायद ईरान के रास्ते भेजा है, पाकिस्तान के रास्ते भी नहीं भेजा। बहुत हो गया पाकिस्तान का रोना धोना चल, चलता रहता है। दूसरी बात ये कि जी इन्होंने कहा कि जी जब विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो साहब आए थे तो उनका स्वागत ठीक से नहीं हुआ था, तो कोई मुझे ये साबित कर दे कि स्वागत ठीक से नहीं हुआ था। क्या पाकिस्तानी विदेश मंत्रालय की तरफ से इस पर कोई बयान आया कि जी प्रोटोकॉल का पालन नहीं किया गया इंडिया के द्वारा उनके विदेश मंत्री के स्वागत में, या खुद विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो ने कहा कि जी उनका स्वागत नहीं किया गया, जिस हिसाब से किसी देश के विदेश मंत्री का स्वागत किया जाना चाहिए था भारत में, मुझे उस तरह से welcome नहीं किया गया? साबित नहीं कर पाएंगे आप, क्योंकि आप लोग गलत प्रोपेगेंडा करते हैं आप लोग। दूसरी बात आपने कही कि क्या शहबाज शरीफ का welcome किया जाएगा? बिल्कुल किया जाएगा भाई। जो एक पी एम का welcome होता है जिस देश में जिस तरह से उसको प्रोटोकॉल दिया जाता है उसी तरह से प्रोटोकॉल दिया जाएगा, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है, इसमें किसी को शक शुबा होना नहीं चाहिए। तीसरी बात कि जी इससे क्या फायदा होगा? जी घंटा कोई फायदा नहीं होने वाला है। विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो आके कश्मीर कश्मीर करके गए कि जवाब देंगे और ये करेंगे वो करेंगे, पूरी दुनिया में भद पिट गई, चले गए। आना उनका जो है उल्टा नेगेटिव में चला गया। कहाँ आए थे कि जी जा रहे हैं इंडिया, जा रहे हैं जा रहे हैं जा रहे हैं, पूरी दुनिया में नेगेटिव उनका इमेज बन गई उनकी कि आके उन्होंने जो ड्रामा किया है। तो शहबाज शरीफ भी वैसे ही पगला टाइप के आदमी हैं, उनकी हरकतें हम लोगों ने देखी हैं बहुत सारी, वो लगे लगे हिलने लगते हैं, डोलने लगते हैं, पता नहीं क्या क्या करने लगते हैं, दौरा चढ़ जाता है उनको कभी कभी। <laughs> तो उनको कुछ पता होता तो है नहीं, उनके दिमाग में कोई पॉलिसी तो है नहीं, सोच सकते नहीं है, विजन है नहीं, तो क्या करने आएंगे। हाँ, चूंकि एस सी ओ का मेंबर है पाकिस्तान, इसलिए भाई साहब आ जाएंगे यहाँ पर ज्ञान देने, और यहाँ भी आके हो सकता है कि वो वैसे ही कश्मीर कश्मीर करने लगे तो फिर टका सा जवाब उनको मिलेगा, फिर पूरी दुनिया में फिर वो रुसवा होंगे। तो ये इंडिया की पॉलिसी है और इंडिया की ये एक तरह से कहूँ तो मैं चाल है जिसमें आप लोग फंस रहे हैं।
बिलावल भुट्टो आए, फंस गए, ऐसा बयान दे के गए कि पूरे दुनिया में पाकिस्तान की थू थू। लो जी, इंडिया ही चाहता था। अब शहबाज शरीफ आ रहे हैं, हम welcome करेंगे, फिर कुछ आके वो ऐसा करेंगे और फिर पूरी दुनिया में पाकिस्तान की थू थू होगी। तो जो भारत ने ट्रैप बिछाया ना, इसको कहते हैं चाणक्य नीति, कूटनीति। उस ट्रैप में आप लोग फंस रहे हैं और अपनी भद पिटवा रहे हैं। चलिए जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।